2024 के लोकसभा चुनाव के शुरुआत में ही BJP ने अब की बार 400 पार का नारा दिया था। BJP के चुनावी सभाओं में भी ये नारा खूब गूंजा। इस लोकसभा चुनाव में अब तक 428 सीटों पर वोटिंग पूरी हो चुकी है और BJP अब भी अपने नारे के सच होने का दम भर रही है। वहीं विपक्षी पार्टियों का दावा है कि इस बार इंडिया गठबंधन सत्ता में आएगी। इसी बीच चुनावी रणनीतिकार और बिहार में जन सुराज के अनूठे प्रयोग में लगे Prashant Kishor ने लोकसभा चुनाव के नतीजों को लेकर बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा है कि भाजपा को लोकसभा चुनाव में लगभग 300 सीटें मिलने की संभावना है। साथ ही उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ कोई व्यापक गुस्सा नहीं है। एक टीवी चैनल को दिए इंटरव्यू में Prashant Kishor ने लोकसभा चुनाव के नतीजों और उसके कारणों को लेकर विस्तार से बातचीत की है। उन्होंने कहा, जिस दिन से पीएम मोदी ने कहा कि BJP को 370 सीटें मिलेंगी और एनडीए 400 का आंकड़ा पार करेगा, मैंने कहा कि ये संभव नहीं है। ये सब कार्यकर्ताओं का मनोबल बढ़ाने के लिए नारेबाजी है। BJP के लिए 370 सीटें हासिल करना असंभव है, लेकिन ये भी निश्चित है कि पार्टी 270 के आंकड़े से नीचे नहीं जा रही है। मुझे लगता है कि भाजपा पिछले लोकसभा चुनाव में मिली संख्या के बराबर ही सीटें हासिल करने में सफल रहेगी, जो कि 303 सीटें या शायद उससे थोड़ी बेहतर है। वहीं एक दूसरे टीवी चैनल को दिए इंटरव्यू में विपक्ष के इंडिया गठबंधन को लेकर Prashant Kishor ने दावा किया है कि उन लोगों ने एक्टिव होने में देर कर दी। यहां तक कि Prashant Kishor ने यह भी कहा कि भारत में विपक्ष कमजोर नहीं है। उन्होंने कहा, जब तक इंडिया गठबंधन एक्टिव हुआ तब तक बहुत देर हो चुकी थी। BJP पहले ही अपने नुकसान वाली जगह भर चुकी थी। इंडिया गठबंधन के ऐलान के बाद विपक्षी गुट ने महीनों तक कोई एक्शन नहीं लिया। उन्होंने पीएम चेहरे का भी ऐलान नहीं किया। जनता देख सकती है कि उनके पास BJP के खिलाफ कोई विश्वसनीय चेहरा या स्ट्रांग नैरेटिव नहीं है। लोकतंत्र में भारत जैसे देश में जहां 60% से ज्यादा लोग दिन का 100 रुपया नहीं कमाते हैं, ऐसी स्थिति में ये नहीं कहा जा सकता है कि देश में विपक्ष नहीं है और सभी लोग सरकार से खुश हैं। आज तक कोई भी दल देश के स्तर पर 50% वोट नहीं ला सका। सरकार के पक्ष से ज्यादा विपक्ष वाले लोगों ने वोट दिया है, लेकिन सबसे ज्यादा वोट जिसको मिलेगा सरकार तो उसी की बनेगी। बता दें कि लोकसभा चुनाव के 7 फेज में से अब तक 5 चरणों की वोटिंग पूरी हो चुकी है। 5 फेज के तहत अब तक 428 सीटों पर वोटिंग पूरी हो चुकी है। अब बाकी बचे सीटों पर 25 मई और 1 जून को वोटिंग होनी है। इस चुनाव के नतीजे 4 जून को आएंगे। Times now Navbharat digital की रिपोर्ट।